नमस्कार दोस्तो स्वागता आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल सरकारी भरत में दोस्तो आज की स्वीडियो के इंदर हम बात करने वाले हैं SSC MTS Staff Selection Commission Multitasking Staff की जो भरती आती है जिसमें 11 October 2021 थर्ड सिप्ट के बारे में पात करते हैं तो दोस्तो expected questions को देखेंगे मेत जी के reasoning के सभी questions को देखने वाले हैं तो दोस्तो आप सभी को बता दें अगर आप SSC MTS की स्टाप selection Commission Multitasking स्टाप की तयारी कर रहे हैं तो जो आपका पेपर है वो 5 October से लेके कब तक चलने बाला है 20 October तक आपका पेपर चलने बाला है इसके दो दिन बाद ही हम 22 October से आपके लिए टायर 2 की क्लास से स्टाप कर रहे हैं जिसमें descriptive paper होता है टायर 2 जिसमें हम आपको बताएंगे कैसे ऐसे लिखते है letter writing को किस तरीके से लिखा जाता है तो इसकी PDF भी आपको परड़े इस चैनल पर मिलती रहेगे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मद भूलेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा ताके आपको letter writing essay, description paper की complete तयारी free of cost मिल जाए तो दोस्तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजएगा चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को चलिए दो तो देखते हैं सबसे पहले मैत का सवाल है मैत का सवाल है एक आदमी को अपने खाने के बिल पर 30% और फिर 20% की छूट मिलती है उसे कितनी छूट मिलती है देखिए एक व्यक्ति है उसको कितने रुपे की छूट मिलती है पहले 30% की छूट मिलती है बिल पर फिर कितने की मिलती है 20% की माल लीजे कि उसको 100 रुपे देने हैं तो 100 पे कितने की छूट हो गई 30% की छूट हो गई 30% का मतलब ओ कितने रुपे का हो गया 70 रुपे का हो गया बिला आपका कितना बचा 70 रुपे अब 70 रुपे भी आपको कितने की छूट मिल लाई है तो 70 रुपे कुल मिलाके पहले बस्तु कितने की थी, 100 की, पहले बस्तु कितने रुपे की थी, 100 रुपे की थी, अब बस्तु आपके लिए कितने की रह गई, 56 की रह गई, यानि कि आपको छूट कितने रुपे की मिल गई, भहिए, 46 रुपे की छूट मिल गई, अगर परसेंट में लिखन चाहें तो हम इसको लिखेंगे 44% की आपको छूट मिलती है तो टोटल डिसकाउंट के इतना हो जागा 44% चली फैंट से आपसे पूछ सकता है रानी रामपल का संबंद किससे है तो इनका संबंद है होकी से किससे है होकी से आज आपसे पूछ सकता है बजरंग पुनिया जो बजरंग पुनिया है इनका संबंद किससे है तो इनका संबंद है कुस्ती से आपसे पूछ सकता है हिमादास जो हिमाद से हैं वो किस से संब्द देता है तो इनको डिंग एक्सप्रेस भी कहा जाता है ये कौन है धाविका है ठीक आपसे पूछ सकता है मरियपन थंगा वैलू का संब्द किस से है मरियपन थंगा वैलू तो ये कौन है पैरा एथलीट है कौन है पैरा एथलीट है तो इस प्रकार के questions आप से पूछेरे आ सकते हैं, چले, friends next question देख लेते हैं, next question है, समाचार चैनल टाइमस नाव के, time's के प्रमुक संपादक कौन है तो इसका सही जबाब है दोस्तों, राहुल सिवसंका, समाचार चैनल टाइमस के प्रमुक संपादक है या मुख संपादक है, चले फेंडे tiand at किस राजे से सम्मझत है देखे कुच्छी पुरी की बात करें तो यह ऐंद प्रदेश का नाटक है किस प्रदेश का है आन प्रदेС्थका याप से पूषता है राउफ कहां कहारऑ कैज़ेड हैं दोगरि कहा याऊच देश से सम्बंदित हैं चली फेंटस नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं नेक्स्ट है बरस 2020 का अंतिम ग्रेंड स्लैम फ्रेंच ओपन कहां पर आयुजित किया गया था तो यह किया गया था फ्रांस की सरच्छड दिवस मनाया जाता है पांच जून को क्या मनाया जाता है तो आप से पूछ सकता है जैसे एक जुलाई को क्या मनाया जाता है तो एक माई को क्या मनाया जाता है तो एक माई को लेवर डे मनाया जाता है बारा माई को क्या मनाया जाता है तो बारा माई को नर्स एंड मिडवाइब डे याणि के नर से दिवस मनाया जाता है आपसे पूछ सकता है आठ अक्टूबर को क्या मनाया जाता है तो एयर फोर्स डे 15 दिसंबर को क्या मनाया जाता है तो 15 दिसंबर को मनाया जाता है आपका नेवी डे 4 जनवरी को मनाया जाता है आर्मी डे मनाया जाता है 4 जुलाई को अमेरिकी सुतंतता दिबस मनाया जाता है 14 अगस्त को पाकिस्तान सुतंतता दिबस मनाया जाता है मतलब इस प्रकार की questions आप से पूछ सकता है चली फैंट्स next question देख लेते हैं next है सरंकला में लुप्त संक्या को ग्यात किजिए देखें सीरिस दे रखें सीरिस से related question जरूर पूछा जाता है तो पहला है दो साथ दो से साथ पर जाने के लिए हमें क्या करना होगा पांच जोड़ना होगा साथ से चौदा कितना जोड़ना होगा साथ जोड़ना होगा और आपकी लुप्त संक्या निकल कर आएगी चली फेंस next question देख लेते है next question है एक व्यक्ति अपनी मासे काई का 85% खर्च करने के बाद 3600 रुपे प्रतिमा की बचत करता है देखें जो total amount है मंतली जो income है उसका 85% खर्च कर देता है तो उसको बचत कितने की होती है सेविंग कितने रुपे की है 3600 रुपे की है और expenditure कितना है आपका 85% यानि कि सेविंग बास्तब में परसेंट में कितनी है कोई भी चीज अपने आप में होती है 85% आपने खर्च कर दिया तो 15% सेविंग हुई इसका मतलब सीधा सीधा हुआ कि 15% का जो मीनिंग है वो 3600 रुपे है कितना है 3600 रुपे आप से 100% की भी लूँ क्योंकि 100% आपकी कुल कमाई होगी तो 3600 बटे 15 गुडे 100 यही तो होगा कैंसल आउट करेंगे 5 से जाएगा 3 बार और 5 से जाएगा 5 से जाएगा 3 बार और 5 से जाएगा आपका 20 पंजे 100 तीन से काटेंगे कितना 12, 36 1200 12 से करेंगे तो कितना होगा 12, 2, 2400 कितना हो जाएगा यानि कि कुल इंकम की बात करें तो उस बंदे की मतलब उस आदमी की जो इंकम है वो कितनी है 24,000 रुपिया वो कुल कमाता है चली फेंट्स नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं भारत में किस गवर्नर जनरल के समय रेलवे का सुभारम हुआ था देखे 1853 की बात है 1853 में लॉड डलोहजी ने किसने लॉड डलोहजी ने मुंबई से ठाड़े के बीच में भारत की पहली रेल चलाई थी ठीक है तो इसका सही जबाब क्या हो जाएगा इसका सही जबाब हो जाएगा लॉड डलोहजी चली फेंट्स नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं नेक्स्ट कोशन है देश बंदू के नाम से किसे जाना जाता है देखे देश बंदू के नाम से जाना जाता है चितरंजन दास किसको जाना जाता है चितरंजन दास आपसे पूछ सकता है बंग बंदू के नाम से किसको जाना जाता है तो सेख मुझीवर रहमान को किसको सेख मुझीबुर रहवान जो पाकिस्तान स्वरी बंगलादेश के जनक माने जाते हैं ठीक तो बंगबंदु के नाम से जाना जाता है सेख मुझीबुर रहवान को चलिफेंस नेक्स्ट कोशन है नेक्स्ट कोशन है दिलवाडा मंदिर भारत में किस राज्ची में इस् प्रदेश में राउफ कहां पर है जम्मू कस्मीर के अंदर इस्थित है चले फेंट्स नेस्ट वेशन नेस्ट कोशन है रीजनिंग का बहुत आसान सा सवाल अपसे पूछा गया है गार्डन को लिखा जाता है थ्री टू फाइव सेवन सिक्स पोर वाटर को लिखा जाता है न हो गया दो आर के लिए कितना है यहां पर पांच और यहां पर आर के लिए भी कितना है पांच तो आर के लिए हो गया पांच डी के लिए बात करें तो डी के लिए यहां पर कितना है आपका साथ और यहां डी है नी तो डी के लिए साथ ए के लिए क्या है सिक्स और एन के ल साधन व्याज की दर से, पच्ची सो रुपी का तीन वर्जा का ब्याज होगा, देखिए आपका सिंपल इंटरस्ट का फॉर्मुला होता है, प्रिंसीपल इंटु रेट इंटु टाइम, बटा सौ, यही तो होता भै, किलियर है, तो प्रिंसीपल कितना है, आपका पचीज सो समझे दुवारा से देखे सिंपल इंट्रेस्ट वरावर आपका साधान व्याज की दर से 25 रुपे तो 25 रुपे आपका मूल धन हो गया अच्छा जी रेट क्या है साधान व्याज 300 रुपे यह होगे चली फैंड्स नेक्स्ट वावर नेक्स्ट क्या होती है देखे फुल फॉपं से लेते क्वशें ज्ञादा पूचे जाते हैं तो यह आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है CBB की full pump होती है card verification value क्या होती है card verification value आपसे full pump पूछ सकता है DVMS की full pump क्या है data waste management system इसकी full pump होती है आपसे ALU की full pump पूछ सकता है arithmetic logic unit होती है RAM की full pump पूछ सकता है random assess memory ROM की full pump पूछ सकता है random only memory तो यह सबी इसकी full pumps होती है चले फैंट्स next question देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है दूस्तों नेक्स्ट है राजीब गांदी राष्टिय सद्भावना पुरुसकार सरपर्तम किसे मिलाता तो राजीब गांदी राष्टिय सद्भावना पुरुसकार सबसे पहले किसको मिलाता मदर टेरेशा को मिलाता इनको सांती का नोबल प्राइज भी मि किसे हैं कीट विग्यानजे आप से पूछ सकता है सिस्मो ग्राफ का संबंद किस्से है सिस्मो ग्राफ तो इसका भूकम की तिब्रता को मापने के लिए इसका प्रियुक किया जाता है सिस्मो ग्राफ का चली फैंट्स नेक्स्ट वश्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट वेश्ट है, OMR की फुलपर्म क्या है, तो optical mark Reader, OMR की फुलपर्म होती है, खले फैंस, नेक्स्ट कोष्ट वेश्टर देख लेते हैं, नेक्स्ट है, किसे भारत का अगला थलसेना प्रमुक्ष चुना गया है, तो मनोच नर्मडे को भारत का अगला थल सायना प्रमुग चुना गया है नेक्स्ट वुश्चन है दोस्तो तो कम्प्यूटर के छेतर में महान करांती कब आई थी 1960 में तो दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आप भी SSC MTS की तियारी कर रहे हैं और आपको टायटू की तियारी करनी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा चली मिलते नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू थेंक्यू पर वाचिंग दिस वीडियो